अगर सब कुछ लगा के देख लिए फिर भी hair fall कंट्रोल नहीं हो रहा है, दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, मानसून सीजन में बहुत ज़्यादा hair fall हो चुका है, स्कैल्प दिख रहा है, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए। आज जो रेमेडी आप लोग को बता रही हूँ hair fall को कंट्रोल भी करेगा और न्यू hair growth भी आएगा आपके बालों में। बरसात के मौसम में बालों का झड़ना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और इस टाइम थोड़ा सा भी अगर हम लापरवाही कर देते हैं तो पूरी तरह से बाल का सत्यानाश हो जाता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड, अगर आप सब कुछ लगा के देख लिए hair fall आपका कंट्रोल नहीं हो रहा है, दिन प्रतिदिन hair fall की समस्या बढ़ती जा रही है, स्कैल्प सा दिख रहा है, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए। आज आप लोग के लिए एक कमाल का होम रेमेडी लेकर आ गई हूँ। आप लोग के रिक्वेस्ट पर इस वीडियो को मैं शेयर कर रही हूँ। आज का वीडियो हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है फ्रेंड। मानसून सीजन में hair fall की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, किसी के बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो किसी के कम। अगर आपके बहुत ज़्यादा hair fall हो रहे हैं तो इधर उधर मत जाइए, इस वीडियो को पूरा देखिए। जो तरीका बता रही हूँ, जिस तरीके से बता रही हूँ, सेम इसी तरीके से बना करके अपने बालों में अप्लाई करिए। इसे आपको वीक में कितनी बार लगाना है, कैसे लगाना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसे आप दो बार लगा लेते हैं तो आपका hair fall पूरी तरह से कंट्रोल हो जाएगा, अमेजिंग रिजल्ट देता है। बस इसे बनाकर अपने बालों में लगा लीजिए। ज़्यादा बातें ना करते हुए फ्रेंड चलिए देख लेते हैं कि हमें इसे किस तरीके से बनाना है। उससे पहले आप लोग से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा hair fall से परेशान हो गए हैं तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपके बड़े काम आएगा। तो इसे बनाने के लिए एक चम्मच आपने ले लेना है कलौंजी। अब कलौंजी का क्या रोल है भी आप जान जाइए, क्योंकि जो भी आप अपने बालों में फेस पे लगाते हैं उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होना चाहिए। कलौंजी जो होता है बालों का टूटना झड़ना रोकता है, बालों में नई ग्रोथ आता है, बालों को काला करता है, hair fall को कंट्रोल करता है, साथ में hair growth बढ़ाता है, balo ko Lamba घना काला करता है। तो कलौंजी का यही रोल है। स्कैल्प को क्लीन करता है। बारिश के मौसम में जो स्कैल्प चिपचिपा सा हो जाता है तो उसे क्लीन करता है, बालों में ज़्यादा पसीना नहीं आता है। जब बालों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो hair fall की समस्या बढ़ जाती है, तो आपका स्कैल्प क्लीन रहेगा, चिपचिपा नहीं होगा। तो कलौंजी के तो बहुत सारे फायदे हैं फ्रेंड। अब दूसरी चीज़ आपको क्या लेना है वो है अलसी। एक चम्मच आपने अलसी का बीज ले लेना है। अब अलसी का क्या रोल है फ्रेंड वो भी आप लोग जान जाइए। देखिए जो बाल रूखा सूखा बेजान सा हो जाता है, पूरी तरह से झाड़ू सा, तो बालों में नई जान लेकर आता है, सॉफ्ट बनाता है, hair fall को कंट्रोल करता है। इसमें पाया जाता है मॉइस्चराइजिंग गुण जो कि बालों में नई जान लेकर आता है और hair fall को भी कंट्रोल करता है। तीसरी चीज़ आपने इसमें ले लेना है पाँच से छः कढ़ी का पत्ता, जो कि हम लोग कढ़ी बनाने में तड़का में यूज करते हैं, वही कढ़ी का पत्ता आपने ले लेना है आठ से दस, ठीक है। अगर आपके बाल थोड़ा सा लंबा है तो इसकी क्वांटिटी आप थोड़ा अपने हिसाब से बढ़ा लीजिएगा। इसमें आपने एक चम्मच ऐड कर देना है मेथी का दाना, ठीक है। मेथी hair fall को कंट्रोल करता है, safed balon ko Kala करता है, बालों में शाइन आता है, बालों को सिल्की बनाता है। अब इसे आपको किस तरीके से बनाना है ध्यान से वीडियो को देखिए। जो सारी सामग्री आप डाले हैं उसे आप एक पतीला में डाल दीजिएगा और इसमें आपको एक गिलास पानी डाल देना है और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं। अब चलिए चलते हैं किचन में और देख लेते हैं कि हमें इसे किस तरीके से तैयार करना है, कितने मिनट तक हमें इसे पकाना है, क्योंकि मेन पॉइंट यहीं पे आता है। अगर आप इसे अच्छे से नहीं बनाएंगे तो उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, hair fall कंट्रोल नहीं होगा। तो इसे पकाने का सही टाइम आपको जानना ज़रूरी है। अब इसे आपको गैस पे रख देना है और गैस का जो फ्लेम है मीडियम कर दीजिएगा। जब इसमें उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम आपको कम कर देना है और स्पून से चलाते रहिएगा ताकि जो भी आप इसमें डाले हैं उसका सारा गुण इस पानी में आए। तो स्पून से चलाते रहिएगा। ऐसा मत करिएगा कि गैस पे रख करके आप इसे भूल गए, छोड़ दिए, तो ऐसा ना करें। कोई भी रेमेडी आप अपने लिए बनाते हैं तो थोड़ा ध्यान से बनाया करिए, अच्छे से बनाया करिए ताकि उसका आपको बेहतरीन रिजल्ट मिले। मानसून सीजन में hair fall की समस्या कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलती है, पर कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अगर आपके बाल रोज़ 150 टूट रहा है तो ये नॉर्मल है, लेकिन वहीं पे 200 250 आपके बाल रोज़ झड़ रहा है, तकिए पे, बिस्तर पे या तो बाथरूम में, जहाँ भी आप कंघी करते हैं सिर्फ बाल ही बाल नज़र आता है, तो थोड़ा सा सावधान हो जाइए क्योंकि ये गंजेपन का इशारा है फ्रेंड। इस टाइम थोड़ा सा आप अपने बालों की अच्छे से केयर कर लेंगे तो hair fall भी कंट्रोल होगा, साथ में वहाँ पे नए हेयर की ग्रोथ होगी। तो थोड़ा सा मेहनत करिए अपने बालों के लिए, क्योंकि बाल ही खूबसूरती की निशानी होती है फ्रेंड। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसे मैं पाँच मिनट के लिए गैस का फ्लेम कम करके पकाई हूँ और जो पानी था उसमें से एक चौथाई पानी मतलब जल गया है। हम एक गिलास पानी इसमें लिए थे तो आधा से थोड़ा सा कम पानी जल गया है, मतलब कि आधा से ज़्यादा पानी इसमें है। अब इसे आपको गरम-गरम ही छान लेना है क्योंकि इसमें अलसी का बीज है। जब ये ठंडा होगा तो पूरी तरह से जम जाएगा। तो अच्छे से छान लीजिएगा गरम ही, ठीक है। थोड़ा ध्यानपूर्वक अच्छे से छान लीजिएगा। आप लोग देख सकते हैं जो भी सामग्री आप इसमें डाले हैं इसका सारा गुण इस पानी में आ गया है। और जब आप अपने बालों में लगाएंगे तो safed balon ko Kala भी करेगा, आपके बालों में नई जान लेकर आएगा, hair fall को कंट्रोल करेगा, hair growth आएगा आपके बालों में, बालों को शाइनी करेगा, सिल्की बनाएगा। इसे लगाने के बाद जब आप अपने बालों को शैम्पू करेंगे, एक तो कंडीशनर करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, दूसरे में आपके बाल इतने सॉफ्ट हो जाएंगे, इतने सिल्की हो जाएंगे कि आप अपने बालों को बार-बार छुएंगी।
आप लोग देख सकते हैं कि जो मेथी का दाना है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। इसे मैं पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकाई हूँ। तो इतना टाइम ही आपको पकाना है, ऐसा नहीं है कि गैस का फ्लेम तेज कर दिए और एक मिनट में पका दिए तो ऐसा नहीं, उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इसका पानी पूरी तरह से ब्लैक है, ये सफ़ेद बालों को भी काला करेगा, hair fall को भी कंट्रोल करेगा। ठीक है फ्रेंड, अब इसे आपको अपने बालों में अप्लाई कैसे करना है तो ध्यान से मेरी बातों को सुनिए। जब भी आप अपने बालों में शैम्पू करते हैं, मतलब जब आप इसे लगा रहे हैं तो आपका जो स्कैल्प है, बाल है, पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए, तभी जाके hair fall को कंट्रोल करेगा। जब स्कैल्प गंदा रहता है, बाल गंदा रहता है तो कुछ भी हम उस पर लगाते हैं तो स्किन के अंदर वो नहीं जाता है, तो इसलिए बालों को अच्छे से साफ कर लीजिएगा शैम्पू से। इसे लगाने के बाद आपको शैम्पू नहीं करना है, सादा पानी से धुल लीजिएगा। ठीक है, कॉटन की सहायता से बालों के जड़ों में लगाना है। लगा करके इसे आपको दो घंटा के लिए छोड़ देना है। आप इसे ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। जी हाँ, ओवरनाइट छोड़ेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। इसे आप अपने बालों में लगाएंगे तो पता नहीं चलेगा कि आप कुछ लगाए हैं। तो आपकी मर्जी, ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं या तो दो घंटा भी लगाकर छोड़ सकते हैं। इसका कलर आप लोग देख सकते हैं। हम इसमें कोई भी ऑयल नहीं डाल रहे हैं कि शैम्पू करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि एक दो चम्मच हम इसमें ऑयल डाल सकते हैं तो आप लोग डाल सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं इसी तरीके से अपने बालों में अप्लाई करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।